हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई चैनल मैजिक का पिंच ओफिस्पाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं खजूर डेट्स रोल की रेसिपी इंड्रीडियंट्स में हमें चाहिए खजूर डेट्स बारी कटे हुए ड्राइफूट्स आप अपनी पसंद के ल लिया है पॉपी सीट्स खस खस और थोड़ा सा देशी घी सबसे पहले इन खजूर को में चार से पांच मिनिट के लिए माइक्रोवेब में रखूंगी जिससे यह सॉफ्ट हो जाएंगे और इनको मैश करना इजी होगा तो चलिए इसको मैं रख देती हूं फाइव मिनिट के लिए माइक्रोवेब में तो चलिए इसको निकाल रहे हैं यह देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गए है अब हम इसे करते हैं मैश तो चलिए इसको मैश कर लेते हैं अच्छे से हम अच्छे से मैश हो चुका है अब मैं इसमें एड़ कर दूंगी एक टेबल स्पून देशी घी और यह सारे ड्राइब फूट्स अच्छे से इन सब को मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम हाथ में थोड़ा सा घी लेंगे और अच्छे से इसको एक बार हाथ से मिक्स करेंगे अच्छे से ड्राइब फूट्स और देट्स जो है वो मिक्स हो गए चलिए आप चलते हैं नेट्स स्टेप की तरफ एक बेकिंग पेपर लेंगे हम और उस पर हम यह खस खस जो है उसको डाल लेंगे और जो हमारा यह इसको हलका सा रोल करके इस तरह से और खसकर इसमें हम लगाएं अब हम इस रोल पर इस खस खस को पॉपी सीट्स को अच्छे से लगा लेंगे सब तरफ से इसको हम पूरा पॉपी सीट से कवर कर देंगे अब देखिए इस तरह से इसके बाद हम इसी बेकिंग पेपर में इसको टाइट ले रोल कर देंगे और एक से दो घंटे के लिए इसको मैं रख दूंगी कि इसको रहां से इसको सट्क्रण कर दीजिये और अब इसको रख देती हूं रेफ्रीजरेटर में एक से दो घंटे के लिए एक घंटा इसको राख चुकी हूं मैं तो चलिए आब यह देखिए और अब हम ताट लेते जिशन पहले साइड वाला हम निकाल रहेंगे इसका तो मेरे खद्दू दोस्तों यह खजूर रोल बनके रेडी हो चुके हैं आप भी जल्दी से इसको बनाईए और टेस्ट करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए कि आपको कैसे लगे तो फ्रेंड्स आप भी मेरी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए अपने फ्रेंड्स और फ् आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और डोंट फोरगेट तो प्रेस दा बैल इकॉन तो गेट नोटिफिकेशन आप लोड माइन नीव रेसिपी सून तिल देल गुडबाई टेक किया